Welcome viewers, Ansha Afridi की उनकी मंगनी के बाद पहला इंटरव्यू सामने आ गया। Ansha Afridi ने ऐसा इंटरव्यू दिया जिसे देखकर सब लोग हैरान रह गए और जब उनसे उनके मंगेतर के बारे में पूछा गया तो उन्होंने क्या जवाब दिया, आज की वीडियो में हम आपको इसकी तमाम तफसीलात बताएंगे। व्यूअर्स, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि शाहीन शाह अफरीदी और Ansha Afridi की मंगनी हो चुकी है और इनके फैंस बेसब्री से इनकी शादी का इंतज़ार कर रहे हैं। लेकिन व्यूअर्स, शादी के मुतल्लिक इनकी होने वाली दुल्हन की राय सुनकर आप लोग हैरान रह जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, इसके साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। व्यूअर्स, जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि आजकल इनके निकाह के बारे में एक झूठी अफवाह फैलाई जा रही है कि Ansha Afridi और शाहीन शाह अफरीदी का निकाह हो चुका है और इनका निकाह मौलाना तारिक जमील ने पढ़ाया है। लेकिन व्यूअर्स, ये खबर बिल्कुल झूठी है, इसमें कुछ भी सच्चाई नहीं है क्योंकि अभी तक इनका निकाह नहीं हुआ, सिर्फ एंगेजमेंट ही हुई है। व्यूअर्स, इसके अलावा इन दोनों के बारे में एक और झूठी न्यूज़ भी फैलाई जा रही थी कि Ansha Afridi की शादी बाबर आजम से हो गई है। इस बात पर शाहिद अफरीदी ने खुद मीडिया पर आके बताया कि मैं अपनी बेटियों की शादी पख्तून फैमिली में ही करूंगा और इन्होंने ये भी बताया कि मैंने शाहीन शाह अफरीदी के साथ इनकी एंगेजमेंट कर दी है। व्यूअर्स, Ansha Afridi ने अपने इंटरव्यू में बताया कि मैं अपने फादर के फैसले की बहुत ज़्यादा इज्जत करती हूँ। जब इनसे पूछा गया कि इन्हें अपना मंगेतर पसंद है और क्या ये अपने रिश्ते से खुश हैं, तो इन्होंने कहा जो फैसला मेरे बाबा ने के लिए किया मेरे लिए काबिल इज्जत है। और जब इनसे इनकी शादी के बारे में पूछा गया तो इन्होंने कहा कि मेरी ग्रेजुएशन अभी 2023 के स्टार्ट में कंप्लीट होगी। और व्यूअर्स, इसके अलावा शाहिद अफरीदी ने भी यही बताया था कि Ansha Afridi की शादी दो साल बाद होगी क्योंकि अभी ये इंटरमीडिएट की स्टूडेंट हैं। तो व्यूअर्स, इनकी शादी दो साल बाद ही होगी। तो व्यूअर्स, आज की वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करना ना भूलिएगा। इसके साथ ही हमारी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिएगा।